चलिए स्टार्ट करते हैं 25 बाई 38 का प्लान। इस प्लान में हमने आपको तीन बेडरूम प्रोवाइड किए हैं। 38 फीट हमारा इस साइड है, ठीक है। इस प्लान में हमने आपको तीन बेडरूम प्रोवाइड किए हैं। पहले आउटडोर वॉल को ड्रा कर लेते हैं। आउटडोर वॉल का साइज़ हमने फाइव इंच का लिया है, आप टेन इंच का भी प्रोवाइड कर सकते हो। यहाँ पे हमने विंडो के लिए स्पेस रखी है, जो कि हमारी बेडरूम की विंडो है। एक डोर हमने यहाँ पे प्रोवाइड किया आपको, और एक डोर हमने यहाँ पे प्रोवाइड किया है। इधर हमारी बेडरूम की डोर है, और इधर भी हमने बेडरूम की दी है। इधर हमारा वेंटिलेशन है, ये इधर वेंटिलेशन है, और इधर हमने आपको किचन की विंडो प्रोवाइड की है, ठीक है। अभी पार्टीशन वॉल को ड्रा कर लेते हैं। पार्टीशन वॉल का साइज़ हमने फाइव इंच का लिया है। इस साइड भी हमारा फाइव इंच का है और इस साइड भी हमने फाइव इंच का ही लिया है। आप टेन इंच का भी प्रोवाइड कर सकते हो अपने एरिया के हिसाब से। इधर हमारी किचन और टॉयलेट की पार्टीशन वॉल है। इधर भी हमारी पार्टीशन वॉल है दो बेडरूम की, ठीक है। और यहाँ पे आ गई हमारी विंडो, किचन की विंडो आ गई यहाँ पे। और यहाँ पे हमारा वेंटिलेशन है। हमने इस प्लान में एक ही टॉयलेट आपको प्रोवाइड किया हुआ है। और यहाँ पे हमने इस बेडरूम में हमने दो विंडोज़ प्रोवाइड किए हैं, और इस बेडरूम में भी हमने आपको दो विंडो प्रोवाइड किए हैं। इसमें भी दो प्रोवाइड किए हैं। और इसमें हमने आपको एक विंडो प्रोवाइड की है। यहाँ से है हमारा एंट्री गेट, ठीक है, मेन गेट है हमारा यहाँ पे। यहाँ पे हमारा कार parking area है।
और इसका डिस्टेंस है हमारा 11 फीट बाई 9 इंच का यहाँ पे, और 12 फीट का हमने यहाँ पे डिस्टेंस लिया है कार parking area का। और यहाँ से हमारी एंट्री गेट है। यहाँ पे हमारा फर्स्ट बेडरूम है जिसकी डोर हमने यहाँ पे प्रोवाइड की है और एक विंडो हमारी यहाँ पे है बेडरूम। और इसका साइज़ हमने लिया हुआ है 12 फीट का यहाँ पे और 12 फीट का हमारा यहाँ पे साइज़ है। फर्स्ट बेडरूम है यहाँ पे। और यहाँ पे हमारा किचन है, किचन इसकी डोर हमने यहाँ से प्रोवाइड की है और विंडो हमारी यहाँ पे है, ठीक है। और इसका डिस्टेंस है हमारा 8 फीट बाई 4 इंच का यहाँ पे और 4 फीट बाई 4 इंच का हमारा यहाँ पे डिस्टेंस है किचन का। और यहाँ पे हमारा डाइनिंग एरिया है, यहाँ पे हमने आपको डाइनिंग एरिया प्रोवाइड किया है। यहाँ पे हमारी विंडो है और इसका डिस्टेंस है हमारा 12 फीट बाई 4 इंच का यहाँ पे और 12 फीट का हमारा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ से हमारी स्टेयर की अप साइड है, पीछे हमारा स्टेयर है। स्टेयर का हमारा वाइड एरिया 3 फीट का यहाँ पे और 3 फीट का हमारा यहाँ पे है स्टेयर का वाइड एरिया, ठीक है। ये हमारा स्टेयर आ गया और यहाँ पे हमारा टॉयलेट है। टॉयलेट की डोर हमने यहाँ से प्रोवाइड की है, वेंटिलेशन हमारा यहाँ पे है। यहाँ पे हमारा टॉयलेट आ गया और इसका डिस्टेंस हमारा 8 फीट बाई 4 इंच का यहाँ पे और 4 फीट बाई 4 इंच का हमारा यहाँ पे डिस्टेंस है, ठीक है। टॉयलेट का डिस्टेंस आ गया हमारा। और उसके बाद हमारा सेकंड बेडरूम जिसकी डोर हमने यहाँ पे प्रोवाइड की है और दो विंडो इस बेडरूम में हमने लिए हैं बेडरूम। और इसका डिस्टेंस है हमारा 11 फीट बाई 9 इंच का यहाँ पे और 12 फीट का हमने यहाँ पे प्रोवाइड किया है, ठीक है। सेकंड बेडरूम आ गया हमारा। उसके बाद थर्ड बेडरूम, इस बेडरूम में हमने दो विंडो प्रोवाइड किए हैं और डोर हमारी यहाँ से है बेडरूम। और इसका डिस्टेंस है हमारा 12 फीट का यहाँ पे और 12 फीट का हमारा यहाँ पे डिस्टेंस है, ठीक है। थर्ड बेडरूम आ गया। तो अभी ड्रॉ कर लेते हैं कॉलम्स। यहाँ पे हमारा फर्स्ट कॉलम आ गया, यहाँ पे सेकंड, यहाँ पे थर्ड, यहाँ पे हमने फोर्थ लिया है, यहाँ पे fifth, six, seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh और ट्वेल्थ।
इस प्लान में हमने आपको ट्वेल्व कॉलम प्रोवाइड किए हैं और इनका साइज़ है टेन इंच इंटू ट्वेल्व इंच का, ठीक है। इनका साइज़ है आउटडोर वॉल का साइज़ आप टेन या फाइव इंच का प्रोवाइड कर सकते हो। हमने फाइव इंच का किया है और इंडोर का भी हमारा फाइव इंच का ही है। तो डोर्स को, डोर की लेंथ देख लेते हैं। डोर की हमने लेंथ ली है वन पॉइंट टू मीटर की, दिख रहा होगा आपको। और हाइट हमने ली है टू पॉइंट वन मीटर की और विड्थ ली है हमारे ज़ीरो पॉइंट थ्री मीटर की, ठीक है। विंडो आ गया हमारा और डोर आ गया हमारा। विंडो या विंडो की लेंथ हमने ली है वन पॉइंट फाइव मीटर की और विड्थ है हमारी ज़ीरो पॉइंट थ्री मीटर की। विड्थ दोनों की हमने सेम ही ली है, हाइट और लेंथ में थोड़ा सा फ़र्क है। हाइट हमारी है इसकी वन पॉइंट टू मीटर की, ठीक है। विंडो की यहाँ पे आ गई हमारी और डोर की हमारी यहाँ पे आई, ठीक है फ्रेंड्स। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.